तो हेलो प्यारे साथियों, यहाँ पे एक बार फिर से हम हाजिर हैं आपके त्रैमासिक एग्जाम के कक्षा 11वीं के रसायन के क्वेश्चंस और उसके सोल्यूशन लेकर, ठीक है। हमने पार्ट फर्स्ट में आपको जो है ऑब्जेक्टिव्स के जो है सभी क्वेश्चन के आपके जो भी आपके 32 नंबर के उन सभी का आंसर आपको प्रोवाइड करा दिए हैं। तो यहाँ आपको जो यदि आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ उसका लिंक दिया गया है, आप जाकर आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आज हम जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, अणु और परमाणु में आपका अंतर है। इस क्वेश्चन को आपको याद करके जाना है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पेपर्स में आपको देखने को मिल सकते हैं इस बार, ठीक है। तो आपका देखिए ये आपका परमाणु हो जाएगा, आपका ये अणु हो जाएगा, इसे अच्छे से देख लीजिए और इसका आंसर आपको करके ही जाना है, ठीक है। अणु और परमाणु में अंतर। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, हुंड का आपको नियम आ सकता है, हुंड के अधिकतम बहुलता के नियम को उदाहरण सहित आपको समझाना है। तो इस क्वेश्चन को आपको तैयार करके जाना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके 27 आपका जो सितंबर है, ठीक है। इसके बाद आपका इसका आंसर देख लीजिए, आपका आंसर ये लिखना है, इसे अच्छे से करना है, आपको तैयार कर लेना है। आज ही आपको अभी वक्त है आपके पास, ठीक है, आज और कल का आपके पास वक्त है, ये क्वेश्चन अच्छे से इसे तैयार कर लेंगे, ठीक है। आपका ये पहला कक्षक होता है एस और इसके बाद टू एस और ये आपका पी कक्षक है, तो आपको ये भरने का इसमें नियम बताया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कौन सा है, आपका आफ वाउ का आपका नियम है, आपने पढ़ा होगा पाउली अपवर्जन का नियम, साथ ही आप वाउ का नियम, ठीक है, और आपका हुंड का नियम। ये तीन नियम आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहलाते हैं आपके किसी भी एग्जाम में, या फिर trimasik हो, अर्धवार्षिक हो, या फिर आपका फाइनल एग्जाम हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप बाहु का नियम आपका यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको इसे अच्छे से तैयार करना है, ठीक है। ये देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, आपको ये बनाना भी है, ठीक है। आपका आप क्या करेंगे इसको देखिए, यदि आपसे ये नहीं बनता है तो आप बड़े, बड़े आसानी से इसको बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, पहले आप वन एस लिखेंगे, टू एस लिखेंगे, थ्री एस लिखेंगे, four S, five S, six S, इसके बाद एक लाइन आपको छोड़ देना है। इसके बाद two P, three P, four P, five P, six P, इसके बाद एक लाइन आपको और छोड़ना है। इसके बाद एस पी डी होता है, एस पी डी एफ आपका होता है, ठीक है, कक्षक भरने का आपका क्रम। तो आपका यहाँ पे D, four D, five D, six D, इसके बाद आपको एक और छोड़ देना है, यहाँ पे फोर एफ, फाइव एफ, अब यहाँ पे आगे सिक्स सेवन कुछ भी आगे कर सकते हैं, ठीक है। आपका ये बढ़ता जाएगा एन प्लस वन वैल्यू पर, ठीक है, एल पर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, ये इसे आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए और इसको तैयार जरूर कर लीजिएगा, आपका ये इसे लिखना भी पड़ेगा उसमें, ठीक है, क्रम को, तो आप इसे देख लीजिएगा। इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, द्रव्यमान संरक्षण का आपको नियम क्या है और इस नियम की आधुनिक स्थिति क्या है, आपको ये क्वेश्चन लिखना है। देखिए आपके लिए काफी मेहनत करते हैं तब जाकर ये वीडियो आप तक पहुंचा पाते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपका ये आंसर हो जाएगा कहां तक, आपको ये लिखना है, पहले आप इसकी कहला जाएगा नियम, नियम आपका यहाँ खत्म हो जाएगा। इसके बाद आपका ये उदाहरण आपको लिखना है, ठीक है। तो ये उदाहरण आप पूरा लिख देंगे। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है,
क्या इंग्लिश बोलने से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और डाउटनट के इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां इंग्लिश के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा के मदद से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप इंग्लिश बोलने से हिचकिचाते हैं, अपने इंटरव्यू के लिए इंग्लिश सीखना चाहते हैं, अपने आप को इंग्लिश में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है।
आज ही डाउटनट ऐप पर आकर ये कोर्स खरीदिए और अपने खुलकर इंग्लिश बोलने के सपने को पूरा कीजिए।
जल के किसी नमूने के बीओडी मापन की आपकी क्या उपयोगिता है, आपको ये क्वेश्चन लिखना है। तो इसका आंसर आपका ये हो जाएगा, आप इसे अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा बीओडी का आपका मापन की उपयोगिता। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आपके केमिस्ट्री के पेपर्स के लिए class 11th के लिए, ठीक है। इसके बाद देखिए समान ताप पर जल द्रव होता है जबकि हाइड्रोजन सल्फाइड गैस है, क्यों, आपको ये बताना है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, सामान्य ताप पर जल द्रव होता है जबकि हाइड्रोजन सल्फाइड गैस होता है, क्यों, तो आपको ये आंसर पूरे अच्छे से तैयार कर लेना है। इसके बाद आपको पेपर देने जाना है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे ग्यारहवां क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात कीजिए। तो पहला आपका यहाँ पे क्या है, आपको इसको ज्ञात करना है। इसके बाद आपको पोटेशियम परमैंगनेट का, ठीक है। इसके बाद आपका ये वाला तीनों का आपको जो है यहाँ पे ज्ञात करना बहुत सिंपल सा होता है, आपको मैं समझा दे रहा हूँ यहाँ पे कैसे आपको ज्ञात करना है। देखिए पोटेशियम जैसा कि आप जानते हैं क्या है, इसकी संयोजकता कितना होता है, यहाँ पे वन होता है, ठीक है। तो इसमें कितने अणु है, दो अणु है, तो दो प्लस वन इसकी संयोजकता हो जाएगी, तो आपको संयोजकता से मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई वन हो जाएगा तो आपका टू हो जाएगा। इसके बाद देखिए सी आर टू यानी क्रोमियम, क्रोमियम की अगर संयोजकता की बात करें तो प्लस सेवन होता है, कितना होता है क्रोमियम ट्वेंटी फोर, तो आपका अठारह आठ सात चौदह, ठीक है, यानी चौबीस हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दो आठ अठारह इसके बाद आपका होता है, तो यहाँ पे प्लस सेवन हो जाएगा संयोजकता इसको निकालने के लिए। इसके बाद देखिए यहाँ पे टू अणु, इसके दो अणु हैं, इससे टू एक्स से प्लस करना पड़ेगा, सेवन करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या होगा, इसके बाद ओ सेवन यानी ऑक्सीजन की बात करते हैं, ऑक्सीजन का यहाँ पे माइनस हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो सात दूनी चौदह यहाँ पे माइनस में आ जाएगा। यहाँ पे इसको करेंगे जैसे ही तो आपका क्या हो जाएगा, टू एक्स बराबर हो जाएगा, यहाँ पे बारह हो जाएगा, यहाँ पे पक्षांतर होगा, तो इसके बाद एक्स का वैल्यू निकालेंगे आप तो यहाँ पे छः आ जाएगा आंसर, सिंपल सा है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया गया है, इसमें आपका दिया गया के एम एन ओ फोर यानी पोटेशियम परमैंगनेट का। तो देखिए जैसे पोटेशियम का आपका वन होता है संयोजकता, तो इसमें देखिए एक ही अणु है आपका पोटेशियम का, तो वन मल्टीप्लाई वन यानी आपका वन ही आएगा। एम एन की बात करें तो यहाँ आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे एम एन की ही निकालना है, तो जिसका निकाला जाता है उसको एक्स माना जाता है, तो यहाँ पे एक्स लिखना पड़ेगा। सेम सेम प्रोसेस इसका भी होगा, ठीक है। आपको बताना भूल गया था कि आपको मालूम होगा। देखिए इसमें क्रोमियम के निकालना था तो क्रोमियम आपका एक्स हो जाएगा, टू एक्स टू अणु है यानी कि टू एक्स हो गया, बस इतना सा इसमें, और इसमें भी आपका सेम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका एम एन की जगह में आपको एक्स करना पड़ेगा क्योंकि एक ही अणु है। ओ का आपका कितना हो जाएगा, माइनस टू होता है संयोजकता, तो फोर अणु है, इसे चार दूनी आठ हो जाएगा माइनस में। अब जैसे पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे सेवन आंसर निकल जाएगा। इसी प्रकार आपका ये भी हो जाएगा। यदि आप इसके स्थान पर कोई भी आपका आएगा यहाँ पे संयोजकता निकालने का, तो आप इसी प्रकार से निकाल सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन आप खुद से कोशिश कर लीजिएगा, ठीक है। बन जाए तो आपको कमेंट में बता दीजिए कि बन गया सर, नहीं बनाया तो आप बता दीजिए, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे बारहवां क्वेश्चन क्या लिखा है, कठोर जल साबुन के साथ शीघ्रता से झाग क्यों नहीं देता है, आपको इसका आंसर लिखना है। तो आपका ये सिंपल सा आंसर है, आपको बता देना है, ठीक है। यहाँ पे तो ये क्वेश्चन आप पूरा लिख लेंगे इसको। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवां क्वेश्चन, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएँ जाने पर तत्वों की आपको निम्न गुणों को लिखना है। पहला आपको परमाणु त्रिज्या, दूसरा आपको ऋण विद्युतता, तीसरा आपको आयनन ऊर्जा, चौथा आपको धात्विक लक्षण, पांचवा आपको संयोजकता। तो ये सभी का आंसर आपका ये हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपका ये आयनन ऊर्जा भी कह सकते हैं या फिर आयनिक त्रिज्या कह सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए आपको क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसके बाद आपका हो जाएगा संयोजकता, उसमें ये पॉइंट दिया गया है तो आपको उस पॉइंट पर आपको इसके जगह में ये लिखना है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्या हो जाएगा पे परमाणु आकार या त्रिज्या, यानी परमाणु आपकी त्रिज्या हो जाएगी, तो आपको इसमें लिख देना है। थर्ड पॉइंट हो गया। चौथा पॉइंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका धात्विक लक्षण हो जाएगा, तो धात्विक लक्षण आपका ये हो जाएगा, आपको इसे पूरा लिखना है, ठीक है। इसके बाद आपका लास्ट हो जाएगा विद्युत ऋणात्मकता लिखा है उसमें, ठीक है, तो आपको ये बताना है। तो देख लीजिए आपका ये आंसर हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, अम्ल वर्षा क्या होती है, पर्यावरण पर इससे होने वाले दुष्प्रभाव का आपको विस्तार से वर्णन करना है। तो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट कहता है, अम्ल वर्षा हमेशा आपको पूछा जाता है, तो आप इसे अच्छे से तैयार करिएगा। आपका ये अम्ल वर्षा की आपका परिभाषा हो जाएगा, ठीक है, आपको इसे पूरा लिखना है, स्क्रीनशॉट कर लेंगे यहाँ तक। इसके बाद आपका जो है अम्ल वर्षा के आपके कुप्रभाव है, यानी दुष्प्रभाव, पहला आपका दुष्प्रभाव ये हो जाएगा, ठीक है। क्या होता है, ये जल संसाधन प्रदूषित होते हैं, इससे जल में रहने वाले जीवों में से मछलियां सर्वाधिक प्रभावित होती हैं आपका एसिड रेन से। इसके अलावा क्या होता है, यहाँ पे जंगलों को क्षति पहुंचती है, पश्चिमी जर्मनी के तीन चौथाई जंगलों को अम्ल वर्षा ने हानि पहुंचाया है। इसके बाद आपका इमारतों को भी अम्ल वर्षा से नुकसान हुआ है, जैसे कि आप जानते हैं हमारा देश का सबसे बड़ा धरोहर कौन कहलाता है, ताजमहल, वहां भी इसका प्रभाव देखने को मिला है। इसके बाद आपको ये लिख लेना है, ठीक है, संक्षारण के रूप में देखा जाता है, इसमें तांबे की बनी नालियां प्रभावित हो जाती हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे चौदह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे डिस्कस किए हैं, इन सभी के आंसर आपको अच्छे से तैयार करना है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।